दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के लिए भारत के भूगोल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के अंतर्गत इस वीडियो में प्रस्तुत है कृषि एवं फसलों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग दो, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं जैसे UPPCS प्रारंभिक परीक्षा, RO ARO यानी समीक्षाधिकारी, सहायक समीक्षाधिकारी, लोअर पीसीएस तथा अन्य राज्य लोक सेवा आयोगों जैसे उत्तराखंड, बिहार, राजस्थान और UPPCS द्वारा आयोजित परीक्षाओं के साथ भूगोल विषय से आयोजित की जाने वाली अध्यापक भर्ती परीक्षाओं जैसे TGT, PGT, LT grade, government inter college प्रवक्ता, government degree college, Bihar PCS, TRE और UGC NET परीक्षा के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। तो आइए शुरू करते हैं भारत के भूगोल के अंतर्गत कृषि और फसलों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग दो। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, आपको बताना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्रांति और किससे संबंधित है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन सा सही सुमेलित नहीं है। सुनहरी क्रांति उद्यान तो बिल्कुल सही है, सुनहरी क्रांति उद्यान से संबंधित है। श्वेत क्रांति दूध से, नीली क्रांति कुक्कुट पालन से सही नहीं है और हरित क्रांति कृषि से सही सुमेलित है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। ऑप्शन सी नीली क्रांति का संबंध मत्स्य उत्पादन और मछली पालन से है, न कि कुक्कुट पालन से। तो ऑप्शन सी आपका सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है, सामाजिक वानिकी या सोशल फॉरेस्ट्री क्या है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है सामाजिक वानिकी दोस्तों, सरकारी स्वामित्व वाली भूमि पर उपयोगी पौधों को उगाना और उनकी व्यवस्था करना। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। सामाजिक वानिकी के मुख्य रूप से तीन अंग हैं। कृषि वानिकी किसानों को अपनी भूमि पर वृक्षारोपण के लिए प्रोत्साहित करना, वन भूखंड वन विभागों द्वारा लोगों की जरूरतों को पूरा करने के लिए सड़कों के किनारे, नहरों के तटों तथा ऐसी अन्य सार्वजनिक भूमि पर वृक्षारोपण, सामुदायिक वन भूखंड लोगों द्वारा स्वयं की बराबरी की हिस्सेदारी के आधार पर वृक्षारोपण। तो यहाँ पर आप जान लीजिए सामाजिक वानिकी दोस्तों इसका है सरकारी स्वामित्व वाली भूमि पर उपयोगी पौधों को उगाना और उनकी व्यवस्था करना। अगला प्रश्न है, कृषि में शून्य जुताई या जीरो टिलेज के क्या लगभग हैं, क्या लाभ हैं, आपको बताना है। यहाँ पर तीन कथन आपके दिए गए हैं और इन कथनों के आधार पर कूट से आपको सही उत्तर का चयन करना है।
तो यहाँ पर देखिए, पहला है पिछली फसल के अवशेषों को जलाए बिना गेहूं की बुआई संभव है, तो यहाँ पर बिल्कुल सही है। चावल की नई पौध की नर्सरी बनाए बिना धान के बीजों का नम मृदा में सीधे रोपण संभव है, सही है। और मृदा में कार्बन पृथक्करण संभव है। तो तीनों ही कथन कृषि में शून्य जुताई या जीरो टिलेज के लाभों को दर्शाते हैं। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, कृषि में फर्टिगेशन के क्या लाभ हैं, आपको बताना है। महत्वपूर्ण प्रश्न है। आप देखिए, सिंचाई जल की क्षारीयता का नियंत्रण संभव है, राख फास्फेट और सभी अन्य फास्फेटिक उर्वरकों का सफलता के साथ अनुप्रयोग संभव है, पौधों के लिए पोषक बढ़ी हुई मात्रा में सुलभ किए जा सकते हैं और रासायनिक पोषकों के निक्षालन में कमी संभव है। तो याद रखिएगा, कृषि में फर्टिगेशन एक, तीन और चार सही हैं। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। फर्टिगेशन क्या होता है? तो जल में उर्वरक को घोलकर सिंचाई विधि से जल में आवश्यकता अनुसार रसायन मिलाकर उसकी क्षारीयता का नियंत्रण, घुले उर्वरक से सिंचाई द्वारा पौधों को पोष-, पोषक की लगभग दोगुनी मात्रा अवशोषित होती है और इससे रासायनिक पोषणों के निक्षालन में कमी आती है। अगला प्रश्न है, भारत के संदर्भ में निम्नलिखित में से किन पद्धतियों को पारितंत्र अनुकूली कृषि माना जाता है? यहाँ पर चार कथन आपके हैं और कूट के आधार पर सही उत्तर का चयन करना है। देखिए, फसल विविध रोपण सही है, लिग्यूम इंस्टेंटिफिकेशन यानी, अ, सिंब आधिक्य सही है, टेंसियोमीटर का प्रयोग और ऊर्ध्वाधर कृषि। तो ये चारों ही आपके सही हैं, क्योंकि भारत में पारितंत्र अनुकूल कृषि में ये जो विधियां हैं सभी विधियों को अपनाया जा रहा है। इसमें शिम्ब आधिक्य यानी दलहनी फसलों की अधिकता से प्राकृतिक रूप से मृदा की उर्वरा शक्ति बढ़ती है। टेंसियोमीटर फसल सिंचाई की जरूरत को बताता है, जिससे नियंत्रित सिंचाई से उत्पादकता भी बढ़ती है और जल की बचत भी होती है। अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है। कथन है कि भारत की शुष्क पेटी की अर्थव्यवस्था प्रधानतः कृषि पर आधारित है, बिल्कुल सही है। इसमें द्वितीय हरित क्रांति के लिए बहुत क्षमता है। तो ए और आर दोनों सही हैं, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। दोनों ही कथन सही हैं लेकिन एक दूसरे से संबंधित नहीं है, इसलिए ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। अगला प्रश्न देखिए, महत्वपूर्ण प्रश्न है कि भारत की खाद्य पोषण सुरक्षा के संबंध में विभिन्न फसलों की बीज प्रतिस्थापन दरों को बढ़ाने से भविष्य में खाद्य उत्पादन के लक्ष्यों को प्राप्त करने में मदद मिलती है, किंतु इसके अपेक्षाकृत बड़े विस्तृत क्रियान्वयन में क्या बाधाएँ हैं? तो कोई भी राष्ट्रीय बीज नीति नहीं बनी है, तो ये आपकी बाधाओं में गलत है क्योंकि राष्ट्रीय बीज नीति बनी है। निजी क्षेत्र की बीज कंपनियों की उद्यान कृषि फसलों की रोपण सामग्री और सब्जियों के गुणवत्ता वाले बीजों की पूर्ति में कोई सहभागिता नहीं है।
और तीसरा है निम्न मूल्य और उच्च परिमाण वाली फसलों के मामले में गुणवत्ता वाले बीजों के बारे में मांग पूर्ति अंतराल है। तो यही जो मुख्य बाधा है ये तीन में है, तो केवल तीन आपका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन बी सही है। अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है। इसमें कथन है, देखते हैं। कथन है कि पारंपरिक खेती के आधुनिक वैज्ञानिक खेती में रूपांतरण में हरित क्रांति की तकनीक की महत्वपूर्ण भूमिका रही है, बिल्कुल सही है। कारण है कि इससे सामाजिक और पर्यावरणीय लागत शामिल नहीं होती है, सही है। दोस्तों ए और आर आप देख सकते हैं कि दोनों ही सही हैं, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये और वैचारिक प्रश्न है, आप देख सकते हैं। हरित क्रांति के कारण भारतीय कृषि अपनी जीवन निर्वाहक स्वरूप के बजाय व्यापारिक और बाजार बाजारोन्मुख रूप ग्रहण करती जा रही है और भारतीय खेती के वैज्ञानिक खेती का रूप धारण करने में हरित क्रांति का महत्वपूर्ण योगदान है। लेकिन हरित क्रांति का लाभ आज तक जो भी दर्शाया जाता है उसमें हरित क्रांति के कारण होने वाले सामाजिक और पर्यावरणीय क्षति को शामिल नहीं किया जाता है। तो दोनों अलग-अलग तथ्य हैं, कथन और कारण सही होते हुए भी एक दूसरे की व्याख्या नहीं करते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में सीमांत कृषि भूमि जोत का आकार कितना है? तो सही उत्तर है एक हेक्टेयर से कम। याद रखिएगा कि दोस्तों सीमांत कृषि भूमि जोत जो होती है वो एक हेक्टेयर से कम आकार की भूमि जोत होती है। अगला प्रश्न है, भारतीय कृषि में परिस्थितियों के संदर्भ में संरक्षण कृषि की संकल्पना का महत्व बढ़ जाता है। निम्नलिखित में से कौन से संरक्षण कृषि के अंतर्गत आते हैं? यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक धान्य कृषि पद्धतियों का परिहार सही नहीं है, न्यूनतम जोत को अपनाना, बागानी फसलों की खेती का परिहार, मृदा धरातल को ढकने के लिए फसल अवशिष्ट का प्रयोग और स्थानिक और कालिक फसल अनुक्रमण आवर्तनों को अपनाना। तो यहाँ पर आप देखिए दो, चार और पाँच आपके सही हैं, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। और आप जान लीजिए संरक्षण कृषि वह पद्धति है जिसमें कृषिगत लागत को कम रखते हुए अधिक लाभ और टिकाऊ उत्पादकता लाई जा सकती है। अगले प्रश्न पर आते हैं कि भारत में द्वितीय हरित क्रांति के संबंध में क्या सही है। यहाँ पर चार कथन आपके दिए गए हैं, इसमें से सही कथन को बताना है। तो यहाँ पर देखिए इसका लक्ष्य हरित क्रांति से पूर्व में ही लाभान्वित हो चुके क्षेत्रों में गेहूं और चावल के उत्पादन में और वृद्धि करना है, सही नहीं है। इसका लक्ष्य हरित क्रांति से अब तक लाभान्वित न हो सकने वाले क्षेत्रों में बीज, पानी, उर्वरक तकनीक का विस्तार करना है, सही है। इसका लक्ष्य हरित क्रांति के प्रारंभ में प्रयुक्त हो चुकी फसलों को छोड़कर अन्य फसलों के उत्पादन में वृद्धि करना है, सही नहीं है। और इसका लक्ष्य पशुपालन, सामाजिक वानिकी तथा मत्स्य पालन के साथ सस्योत्पादन का समाकलन करना है, बिल्कुल सही। तो यहाँ पर आप देखिए दो और चार सही हैं। भारत में द्वितीय हरित क्रांति के संबंध में ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, दिए गए कूट की सहायता से हरित क्रांति के घटक चुनिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण है कि हरित क्रांति के यहाँ पर घटक बताना है आपको। उच्च उत्पादन देने वाली किस्म के बीज सही है, सिंचाई सही है, ग्रामीण विद्युतीकरण सही है, ग्रामीण सड़कें और विपणन ये भी आपका सही है। तो सभी चारों आपके सही हैं, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न कथन कारण से संबंधित है, आप देख सकते हैं। देखिए कथन है भारत में हरित क्रांति के फलस्वरूप खाद्यान्नों के उत्पादन में वृद्धि हुई है, बिल्कुल सही है। कारण है कि भारत में हरित क्रांति के परिणाम स्वरूप क्षेत्रीय असमानताओं में भी वृद्धि हुई है। तो यहाँ पर ए और आर दोनों सही हैं, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। यहाँ पर देखिए ऑप्शन पलट दिया है, तो इसलिए यहाँ पर ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सूची एक का सूची दो से सुमेलन करिए और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करिए। यहाँ पर आप देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, खाद्य उत्पादन में वृद्धि का संबंध हरित क्रांति से है, दुग्ध उत्पादन श्वेत क्रांति से, मत्स्य पालन नीली क्रांति और उर्वरक उत्पादन भूरी क्रांति से संबंधित है। तो सही उत्तर एक तीन दो चार, एक तीन दो चार ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है कि या तो सतह या सतह के नीचे पानी की छोटी मात्रा पौधों की जड़ों तक पहुंचाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ऑप्शन है पार्श्व सिंचाई या लेटरल मूव इरिगेशन, ड्रिप्स सिंचाई या ड्रिप इरिगेशन, स्थानीयकृत सिंचाई या लोकलाइज्ड इरिगेशन, मैनुअल सिंचाई। तो क्या कहते हैं? तो सही उत्तर ड्रिप्स सिंचाई या ड्रिप इरिगेशन। आप जान लीजिए दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ड्रिप इरिगेशन जो है ये या तो सतह या सतह के नीचे से पानी की छोटी मात्रा पौधों की जड़ों तक पहुंचाने की प्रक्रिया को ड्रिप इरिगेशन कहते हैं। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, भूमि सुधार का उद्देश्य है क्या प्राप्त करना? यहाँ पर देखिए, उत्पादन में वृद्धि, ग्रामीण लोगों की क्रय शक्ति में वृद्धि, आर्थिक समृद्धि के साथ वितरणात्मक न्याय सुनिश्चित करना या उपर्युक्त सभी। तो सही उत्तर भूमि सुधार का उद्देश्य ही उपर्युक्त सभी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक स्थानांतरण खेती बेवर किस भारतीय राज्य में प्रचलित है? केरल, आंध्र प्रदेश, असम या मध्य प्रदेश? तो बेवर जो है ये मध्य प्रदेश में प्रचलित है, जिसको बेवर या दहिया कहते हैं। अब आइए यहाँ पर फसलों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखते हैं दोस्तों। देखिए, इसको हम जल्दी से जल्दी जल्दी कवर करेंगे और बहुत ज़्यादा इसमें हम जो है विकल्पों को नहीं पढ़ेंगे ताकि कम समय में अधिक से अधिक प्रश्नों का रिवीजन हो।
आप देख सकते हैं, प्रश्न है कि किन महीनों में रबी फसल की बुआई होती है। तो रबी फसल की बुआई अक्टूबर नवंबर में और कटाई मार्च अप्रैल में होती है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। खरीफ की बुआई जून जुलाई में, कटाई अक्टूबर नवंबर में होती है और जायद फसल ग्रीष्मकालीन फसल होती है जो मार्च में बोई जाती है और जून में कटाई होती है। अगला प्रश्न है, कौन सी एक रबी फसल है? कपास, मक्का, अरहर या सरसों? तो सही उत्तर सरसों की फसल रबी की फसल है। प्रमुख रबी फसलों में गेहूं, जौ, चना, मटर, सरसों, आलू और मसूर हैं। अगला प्रश्न है, नकदी फसलों में शामिल नहीं है क्या? गन्ना, कपास, जूट या गेहूं? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गेहूं जो है ये नकदी फसल नहीं है। गन्ना, कपास और जूट कैश क्रॉप के अंतर्गत आते हैं। अगला है, मैक्रोनी गेहूं सबसे उपयुक्त किन परिस्थितियों में है? तो मैक्रोनी गेहूं दोस्तों ये असिंचित परिस्थितियों के लिए है। ऑप्शन सी सही उत्तर है। एक और महत्वपूर्ण प्रश्न आप देख सकते हैं, राज तीन हजार सतहत्तर एक प्रजाति है किस फसल की? राज तीन हजार सतहत्तर, तो ये गेहूं की प्रजाति है और ये देर से बुआई के लिए और सिंचित क्षेत्र के लिए उपयुक्त माना जाता है। एक और प्रश्न है, पूसा सिंधु गंगा एक प्रजाति है किसकी? तो पूसा सिंधु गंगा गेहूं की प्रजाति है। यूपी 308 किसकी प्रजाति है? तो याद रखिएगा यूपी 308 भी गेहूं की महत्वपूर्ण प्रजाति है। कल्याण सोना किस्म है किस फसल की? तो कल्याण सोना गेहूं की महत्वपूर्ण किस्म है। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, करनाल बंट एक बीमारी है, धान की, मटर की, राई की या गेहूं की? तो सही उत्तर करनाल बंट गेहूं की कवक जनित बीमारी है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अगले प्रश्न पर आते हैं, धान की उत्पत्ति हुई है कहाँ पर? आपको बताना है। तो धान उष्णकटिबंधीय फसल है, इसकी उत्पत्ति दक्षिण पूर्व एशिया में हुई है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। अगले प्रश्न पर आते हैं, इनमें से कौन सी खरीफ की फसल नहीं है? इनमें से कौन सी खरीफ की फसल नहीं है? कपास, मूंगफली, मक्का और सरसों। तो याद रखिएगा सरसों जो है ये रबी की फसल है, जबकि मूंगफली, कपास और मक्का ये जो हैं खरीफ की फसलें हैं। अगला प्रश्न है, कौन सी चावल की किस्म नहीं है? हंसा, जया, ज्वाला और पद्मा। तो चावल की प्रमुख किस्मों में जमुना, करुणा, जया, कांची, जगन्नाथ, कृष्णा, कावेरी, हंसा, विजया, पद्मा, अन्नपूर्णा, बाला और रत्ना है। ज्वाला, जड़िया, मरु, बहार ये मोठ की प्रजातियां हैं। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर ज्वाला दोस्तों ये चावल की किस्म नहीं है।
अगला प्रश्न है, अमन धान उगाया जाता है कब से कब तक? तो उत्तर है अमन धान जून जुलाई में लगाया जाता है, नवंबर दिसंबर में इसकी कटाई होती है, तो जून जुलाई में ये उगाया जाता है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, पूसा सुगंधा फाइव एक सुगंधित किस्म है किसकी? तो पूसा सुगंधा फाइव ये धान की सुगंधित किस्म है। ऑप्शन सी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक जीन चावल की फसल के लिए जैव उर्वरक का कार्य कर सकता है? नील हरित शैवाल, राइजोबियम कवक मूल या एजेटोबैक्टर? तो सही उत्तर आपका हो जाएगा ब्लू ग्रीन एल्गी यानी नील हरित शैवाल, एजोस्प्रिलियम, फास्फोबैक्टीरिया, एजोला आदि चावल की फसल के लिए प्रमुख जैव उर्वरक हैं। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा नील हरित शैवाल यानी ब्लू ब्लू ग्रीन एल्गी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी फसलें जायद में मुख्यतः सिंचित क्षेत्रों में उगाई जाती हैं? अरहर और चना, मूंग और उड़द, चावल और मिलेट या मक्का और मूंगफली। तो सही उत्तर है मूंग और उड़द जैसी फसलें जायद में मुख्यतः सिंचित क्षेत्रों में उगाई जाती हैं। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस फसल की रोपाई की जाती है? सरसों, धान, गेहूँ और मक्का। तो सही उत्तर धान, ऑप्शन बी। दोस्तों याद रखिएगा कि धान की रोपाई की जाती है और सरसों, गेहूँ, मक्का आदि की बुआई की जाती है। अगला प्रश्न है, भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों में कौन सा कपास का अधिकतम मात्रा में उत्पादन करता है? यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो सही उत्तर पश्चिमी और पश्चिमी भारत। देखिए पश्चिमी और पश्चिमी भारत जो है ये कपास उत्पादन का सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्षेत्र है। उत्तर पश्चिमी और पश्चिमी भारत ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। ये कपास उत्पादन के महत्वपूर्ण क्षेत्र हैं जिसमें गुजरात, महाराष्ट्र आदि का क्षेत्र आता है। अगला है, महाराष्ट्र में कौन सी एक फसल श्वेत स्वर्ण के नाम से जानी जाती है? गेहूं, मक्का, कपास या गन्ना? तो सही उत्तर कपास जो है ये वाइट गोल्ड के नाम से जानी जाती है। अगला प्रश्न है, कपास के रेशे प्राप्त होते हैं कैसे? पत्ते से, बीज से, तने से या मूल से? तो आपको बताना है। सही उत्तर कपास के रेशे बीज से प्राप्त होते हैं। अगला प्रश्न है, कौन सा राज्य भारत का शक्कर का प्याला कहलाता है? तो सही उत्तर हो जाएगा अपना उत्तर प्रदेश। देखिए महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश राज्य भारत का शक्कर का प्याला कहलाता है क्योंकि यहाँ पर गन्ना और चीनी दोनों का उत्पादन अधिक मात्रा में होता है।
अगला प्रश्न है 1903 में भारतवर्ष की प्रथम चीनी मिल स्थापित की गई थी कहाँ पर? तो ये देवरिया जिले के प्रतापपुर में। प्रतापपुर देवरिया में 1903 में भारत की प्रथम चीनी मिल स्थापित की गई थी। अगला प्रश्न है, गन्ने में प्रजनन का कार्य किया जा रहा है कहाँ पर? लखनऊ, शाहजहांपुर, श्रावस्ती या कोयम्बटूर में? तो सही उत्तर कोयम्बटूर में गन्ना प्रजनन संस्थान है और यहाँ पर गन्ने के प्रजनन का कार्य किया जा रहा है। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक तिलहनी फसल है? मसूर, लोबिया, सूर्यमुखी और बरसीम। तो सही उत्तर है भारत की प्रमुख तिलहनी फसल तोरिया, सरसों, तिल, अलसी, सोयाबीन, सूर्यमुखी, अरंडी और बिनौला है। तो यहाँ पर सही उत्तर सूर्यमुखी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पीत क्रांति या पीली क्रांति संबंधित है किससे? अनाज उत्पादन से, तिलहन उत्पादन से, दुग्ध उत्पादन से या मत्स्य उत्पादन से? तो सही उत्तर है पीली क्रांति का संबंध तिलहन उत्पादन से है। ये ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, शुष्क भूमि के लिए सर्वाधिक उचित फसल कौन सी है? गन्ना, जूट, गेहूं या फिर मूंगफली? तो सही उत्तर है मूंगफली। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा मूंगफली। याद रखिएगा कि शुष्क भूमि के लिए सर्वाधिक उचित फसल मूंगफली है। ये शुष्क प्रदेशों की वर्षा आधारित खरीफ फसल है। अगले प्रश्न पर आते हैं कि वरुणा प्रजाति है किसकी? तो वरुणा आप जान लीजिए सरसों की प्रजाति है। पूसा बोल्ड किसकी प्रजाति है? तो पूसा बोल्ड ये भी सरसों की प्रजाति है। ऑप्शन बी सही उत्तर है। और इसी तरह आप देख सकते हैं पीताम्बरी। पीताम्बरी एक प्रजाति है किस फसल की? तो पीताम्बरी पीली सरसों की एक प्रजाति है और ये 110 से 15 दिनों में पककर तैयार हो जाती है। अगला प्रश्न और कृषि और फसलों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के भाग दो का लास्ट क्वेश्चन है कि जिप्सम की अधिक मात्रा आवश्यक होती है किस फसल में? देखिए, धान की फसल में, बरसीम की फसल में, गेहूं की फसल में या मूंगफली की फसल में? तो सही उत्तर मूंगफली की फसल में। याद रखिएगा मूंगफली की फसल में जिप्सम की अधिक मात्रा की आवश्यकता होती है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो कृषि और फसलों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे गए हैं और आगामी परीक्षाओं में भी पूछे जाने की संभावना है। आप इन प्रश्नों को अच्छे से तैयार कर लीजिए। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।